Hello students, welcome back to JKSmart classes आज हम distance करने जा रहे हैं most important topic आज हम application of binomial theorem में आज हम second problem approximation की distance करने जा रहे हैं ये भी जो question है वो काफी बार PSBT exam में आया हुआ है ये 10 marks का question paper में आता है 10 marks काफी होते हैं डिप्लोमा में pass होने के लिए आपको 30 marks चाहिए और 10 marks अगर इसके आ रहेंगे तो smart study आपकी हो जाएगी तो ये आप easy इसको कर लीजिए क्योंकि इसका answer जो है वो change नहीं आता जो answer है वो same ही रहेंगे जो रकम है वो same ही रहेंगी ऐसे ही रहेंगे तो इसलिए आपको just इसका method आना चाहिए और कैसे कर रहेंगे ये आपको आना चाहिए आप इसको 10 marks easily ले सकते हैं तो चलिए start करते हैं question है क्या if x is so small तो x मारा बहुत small है तो जब भी ऐसा आ जाएगा x is so small तो आपने neglected और ये बोला है कि value निकालो तो आपने application और binomial में approximation value ही find out करनी है तो ये कैसे करेंगे x small है उसकी square and higher power बिल भी neglected रखनी है तो ये approximation में ही मैंने आपको बताया है previous वीडियो में भी कि ये approximation में ही binomial का approximation problem है इसमें formula क्या आता है 1 plus x की power n तो 1 plus x की power n अब इसको बोलोगे sir formula कैसे या रखना है आपने लिखना है 1 plus यहां लिखना है आपने x यहां लिख देना है आपने x का square और यहां पर आपने लिख देना है x का cube अब टू infinity तक ऐसे ही लिखना है अब इसमें insert कर देना है यहां पर लिखना है आपने n ठीक है यहां पर लिखना है n, n-1 यह दो बा लिख दिया, दो N और N-1 तो नीचे लिख देना है 2 factorial और ऐसे ही N, N-1, N-3 और नीचे लिख देना है 3 factorial तो ऐसे हम इसको solve जो है वो करते हैं अब कैसे solve करेंगे, यह sums देखते हैं इसका answer भी पड़ता है, कि यह हमने answer जो है वो लेकर आना है, तो चलिए start करते हैं question में first देखिए, हमारे पास यह है 9 plus 7X का under root, पहले तो हमने इसको solve करते हैं simply why इसको करते हैं, तो हमारे पास है 9 plus 7X, इसको हमने solve करना है तो यह बंदेगा 9 plus 7X की power इसको हम पहले तो 1 by 2 लिख देंगे ठीक है, 1 by 2 लिखने से हमने अब जब भी ऐसे आजगा तो power इसकी 1 by 2 under root की होती है अब हमने क्या करना है, इसमें एक चीज़ जरूर याद रखनी है हमारे पास formula होता है 1 plus X, means 1 होना चाहिए तो यहाँ पर क्या है 9, तो हम क्या करेंगे 9 जो है, वो common निकालेंगे अगर हम 9 common निकालेंगे तो इसकी power जो 1 by 2 है, वो भी 7 में आएगी student गलती कर देते हैं क्योंकि जो 9 है, अगर बाहर निकलेगा तो इसकी power भी जो है जो 1 by 2 है, यह इसके साथ आएगी अब हम 9 बाहर निकाल दिया इसके पास 9 था, तो इसके पास क्या रह गया, 1, तो इसके पास क्या रह गया, 7 X, इसके पास 9 नहीं है, मैं 9 नहीं जा सकता, तो यह 9 इसके नीचे आजएगा, मिंज इसके पास पैसे नहीं है, उसके घर हम बैठे रहेंगे कि पैसे दे फिर हमने जाना है तो ऐसे इसके पास 9 था इसने दे दिया इसके पास 1 ही रह गया इसके पास नहीं था इसके नीचे डिवाइड हो जाएगा तो यह 1 by 2 ऐसे आ जाएगा अब जहें इसको solve करते हैं यह कितना रहेगा 9 है तो इसको हम 3 का scale लिख सकते है 1 by 2 है 2 से 2 कट जाएगा तो यह रहेगा 1 plus 7 by 9 X की पावर 1 by 2 अब हमने यहाँ पर कितना formula लगाना है जो मैंने बताया था उसने बोला है कि X and square and higher power will be neglected यह दिखी लिख्या हुआ square power and higher power will be neglected इसका मतलब हमारा just formula लगाना है 1 plus NX 1 plus NX हमने formula लगाना है और हमारा answer आ जाएगा तो हम यहाँ पर वो ही चीज़ लगाने जा रहे है यह आ जाएगा 3 plus यहाँ पर अगर हम इसको compare करते हैं 1 plus X की पावर N से तो N हमारा कितना आ जाएगा N तो हमारा 1 by 2 आ जाएगा और X हमारा कितना आ जाएगा X हमारा बन जाएगा 7 by 9X अब इसको formula को क्या लिखते हैं 1 plus NX मैंने पहले ही बोला था कि हम इसको 1 plus NX लिख सकते हैं तो यह आ जाएगा 3 ऐसे यह जाएगा 1 plus N कितना है हमारा 1 by 2 X कितना है X है हमारा 7 by 9 साथ में X तो ऐसे आ जाएगा तो यह बन जाएगा 3 1 plus यह कितना जाएगा 7 by 18 साथ में X आ जाएगा अब जास्ट इसको हम multiply कर देते हैं इसको इससे multiply करेंगे तो यह आ जाएगा 3 इसको इससे करेंगे तो यह रहेगा 3 multiply 7 नीचे यह रहेगा 18x इसको कट जाएगा तो यह बन जाएगा 3 plus 7 by 6s तो यह इसको कैसे सौल क्या था इसका 9 plus 7x का under root तो यह हमने इसको simplify कर दिया है इसके हम यह वाला लिख देंगे इतना हमने सौल कर लिया है आगे जल्दी जल्दी से आगे वाला देखते हैं आगे वाला है हमारा 16 plus 3x की power 4 है तो इसको हम कैसे करेंगे यह है हमारा 16 minus 3x की power यह ऐसे लिखा है 4 इसका मतलब होता है 16 minus 3x यहाँ पर 4 लिखा है तो यह means 1 by 4 है अगर 3 लिखा होता तो 1 by 3 है तो फिर से वही बात हमारे पास इसके 1 plus 1 plus x का n बना चाहिए means यहाँ पर 1 आना चाहिए यहाँ पर क्या है 16 तो 16 बाहा निकालेंगे तो इसकी power 1 by 4 है तो वह भी सास में जाएगी यहाँ पर क्या रहेगा 1 यहाँ पर क्या रहेगा 1 और यहाँ पर इसके पास नहीं है 16 तो 16 इसके नीचे आ रहेगा और इसकी power बन जाएगी 1 by 4 आगे देख लेते हैं आगे यह कितना रहेगा यह कितना है 16 यह क्या है 4 तो हम लिखेंगे 2 की power 4 तो यह 16 ही होता है साफ में 1 by 4 तो यह रहेगा 1 minus 3 by 16 X की power 1 by 4 यह और यह कट जाएगा अगर हम इसको अब compare करेंगे compare करेंगे हम इसको compare करते हैं 1 plus X की power N से जिसको हम 1 plus NX लिख सकते हैं तो यह क्या आएगा X क्या आएगा X हमारा आजाएगा X हमारा बन जाएगा minus 3 by 16 X और हमारा जो N है वो बन जाएगा 1 by 4 और एक चीज और बाद यह चो 2 है वो आपने रखना है साथ में अगर भूल जाओगे तो अंसर गरत आजाएगा 2 आजाएगा यहाँ पर हमने क्या लगाना है 1 plus NX मिन इसको solve करके हम 1 plus NX ही लगाते हैं तो हमें X भी निकाला हुआ है अब हमारा आजाएगा 2 1 plus N कितना हमने निकाला 1 by 4 X हमने कितना निकाला X हमने निकाला है minus 3 by 16 तो यह 7 में X तो ऐसे बन जाएगा अब अगर इसको multiply करेंगे तो यह आएगा 2 यह कितना आ रहेगा इसको इससे करेंगे तो इससे यहाँ पर minus आ रहेगा minus 6 over 64 7 में X आ रहेगा अब इसको और छूटा कर सकते हैं यह 2 के टेबल पर चला जाएगा यह बन जाएगा 2 minus 3 over 32 X यह किसका निकाला था हमने 4 minus 3 X नीचे 4 means 1 by 4 अब हमने इसका भी जो है वो निकाल लिया अनसर अब हम इसकी value fill करते हैं अब हम इसकी value यहाँ पर fill करते हैं देखते हैं क्या होता है तो अब हमारे पास value क्या थी question था हमारे पास 9 plus 7 X minus आगे क्या था हमारा यहाँ पर 16 था इसकी यहाँ पर 4 नहीं यहाँ पर था 16 16 plus यहाँ पर plus था 16 plus तो यहाँ पर आपने देख लेना है यहाँ पर आपका था plus 16 plus यहाँ पर plus यहाँ पर plus है यहाँ पर भी क्या आएगा प्लस और अगर plus आएगा तो यहाँ पर भी क्या आएगा प्लस यह आपने देख लेना है मुझे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया तो हमारा पास X जो है वो प्लस का ही आएगा और यहां पे हमारा 1 प्लस N X यह भी हमारे पास यहां पर प्लस का ही आएगा और यहां पर देखिए कितनी छोटी सी गलती से हमारा यह प्लस का ही otherwise आपका sum जो है वो गलत हो जाता यहां पर अब यहां पर 16 plus 3x और नीचे क्या था 4 plus 5x एक बार देख लेते हैं भई यही था 4 plus 4 plus 5x अगर आप गलत कर दोगे तो अंसर गलत ही आ जाएगा आपका तो आपने देखना है अच्छे से ठीक है तो यह इसका अंसर क्या था मैंने निकाला 3 plus 7 by 6x तो यह इसका अंसर आएगा 3 plus 7 6x यह आएगा minus इसका अंसर क्या निकाला था हमने इसका अंसर निकाला था 2 minus 2 plus 3 over 32x यह था निकाला हमने ठीक है और नीचे क्या था नीचे हमारा आजाएगा 4 plus 5X अब ये क्या बन जाएगा 3 plus 7 by 6X इसको ये plus के हैं ये minus के बन जाएगे ये भी minus का बन जाएगा और नीचे आ रहेगा 4 plus नीचे आ रहेगा 4 plus 5X तो ये अब 3 है ये क्या है 2 3 में से 2 minus करेंगे तो यहाँ पर आ रहेगा 1 plus अब इसका क्या आएगा 7 by 6X माइनस 3 by 32X और नीचे हमारा है ऐसे आ रहेगा और नीचे हमारा है 4 plus 5X अब इसका LCM ले ही लेते हैं 1 plus इसका LCM क्या आएगा 6 और 32 का LCM 2 से करेंगे तो यहाँ पर 3 आ रहेगा यहाँ पर 16 आ रहेगा अब यहाँ पर 3 से करेंगे तो यह आ रहेगा 16 आ रहेगा मिस्ज यह वाला हमारा LCM आ रहेगा यह LCM मैं ऐसे रखता हूं यह LCM हमारा है 2, 3 और 16 अब ये 6 से 6, ये 6 ऐसे बन रहा है, 6 से 6 कर जाएगा, 16 उपर जाके multiply हो जाएगा अगर हम 16 को 7 से multiply करेंगे, तो 1, 1, 2, x आ जाएगा, minus 32 अगर 16 को 2 से करेंगे, 32 ये 3 है, 3 उपर जाके multiply हो जाएगा 3 से, तो 9 बन जाएगा अब नीचे क्या है, 4 प्लस 5 x, ऐसे बन जाएगा, अब ये क्या बनेगा, 1 प्लस, अगर इसको इससे minus करेंगे तो ये बन जिरो 3, 7 में इसको इससे multiply करेंगे, ये 16 को 6 से, तो ये 96 और 7 x आ जाएगा अब ऐसे तो ठीक है, इतना आ जाएगा, और नीचे हमारा बन जाएगा 4 प्लस 5 x, सर अभी तो answer आया नहीं, अभी हमने नीचे वाले को भी solve करना है तो ये बन जाएगा 1 प्लस 103, यहाँ पर 96, ऐसे और ये वाला, अब ये वाला इसकी power कुछ नहीं है ये बन जाएगा 4 प्लस 5 x की power minus 1, तो ये minus 1 बन जाएगा और फिर से इसको compare करते हैं, compare करने से पहले मैंने बताया था, कि यहाँ पर एक ही होना चाहिए तो हम सबसे पहले ऐसे लिखेंगे और यहाँ पर एक ही होना चाहिए, तो ये 4 की power, ये minus 1 भी आएगा, यहाँ पर आएगा 1 यहाँ पर इसके पास 4 नहीं है, तो 4 नीचे आ रहेगा, ऐसे बन जाएगा ठीक है, अब हम इसको compare करते हैं, तो हमारा answer आ रहेगा अगर हम compare करेंगे, तो क्या बनेगा, 1 प्लस x की power n से करेंगे तो हमारा x क्या बनेगा, x हमारा बन जाएगा यहाँ पर formula यहीं लिगोना है, 1 प्लस n x, तो x हमारा बन जाएगा यह बन जाएगा, और n हमारा बन जाएगा, minus 1 तो जल्दी से इसको solve करते हैं, तो यह बन जाएगा 103, 1 प्लस 9 by 6 ऐसे है और यहाँ पर x है, और यह इसकी power minus 1 है तो नीचे जाएगे ऐसे plus 1 हो जाएगी तो यह क्या है, आगे इसका क्या करेंगे 1 प्लस n, 1 प्लस n कितना था, minus और यह कितना था, plus, यह ऐसे बन जाएगा ठीक है, अब हम जल्दी से solve करते हैं इसको यह बन जाएगा, 1 प्लस 103, 96, 7 में x और इसको अब solve करते हैं, यह 1 by 4, 7 में ही है और यह बन जाएगा, 1 माइनस 5 by 4, x ऐसे बन जाएगा, अब हम इसको देखते हैं, 1, 0 यह ऐसे बनेगा, 1 प्लस 103, 96, x ठीक है, अब यह जो 1 by 4 है, ऐसे भी जाने देते हैं, जा फिर हम इसको multiply कर देते हैं, अगर multiply करेंगे तो यह बन जाएगा, 1 by 4 इसको इससे करेंगे, नीची होगा, तो यह बन जाएगा 5 by 16 x अब हमने इसको just multiply करके answer ले जाना है first को first के साथ multiply करेंगे, तो यह जो 1 by 4 first को second के साथ multiply करेंगे, तो यह जो जो 5 by 16 x second को first के साथ multiply करेंगे तो यह आ रहाएगा one zero three नीचे आ रहाएगा ninety six into four साथ में x इसको इससे multiply करेंगे तो वो square आ रहाएगा जो की हमें नहीं चाहिए तो वो हम neglect कर देंगे तो इतना है हम इसको कर देंगे आगे हमारा one zero four minus इसका lcm अगर लेते हैं अगर हम इसका lcm लेंगे तो क्या बनेगा इसका lcm ninety six को four से multiply करते हैं तो यह इतना बन जाएगा तो five by sixteen x यह इतना one zero three यहाँ पर three eight four x आ जाएगा अब जास इसका हम lcm ले लेते हैं one by four इसका lcm लेंगे देख लीजिए यही आएगा three four three eight four आ रहेगा अब इसको इससे divide करेंगे अगर हम यहाँ पर यह प्लस यहाँ पर minus आ रहेगा क्योंकि यहाँ पर यह minus है इसको हमने लेना है तो यह minus हा रहेगा यह इससे plus मत कराना नहीं तो गलत हो जाएगा यूंकि इसके साथ ही है minus अकेला नहीं है तो यह बन जाएगा one by four यह इसको इससे minus करेंगे तो यह बन जाएगा seventeen x नीचे आएगा three four x तो यही हमने जो है वो निकालना था देख लेती है यही अंसर था यह देख लीजिए one by four minus seventeen x नीचे three four three eight four इसका अंसर आ जाएगा तो मेरे खियात से आपको पता चल गया होगा कि हम इसको कैसे perform कर रहे हैं तो आपको एक-एक मैंने step बता दिया है थोड़ा सा lengthy काफी हो गया बट यह step है इसलिए इसको ध्यान से करना ने तो गलत हो जाएगा वाई वाई नेक्स वीडियो मिलते हैं अगर वीडियो अच्छी लगी हो like, comment, share कर दीजिए